बच्चों, हमने चैप्टर पढ़ा If I Were You, एक बहुत ही मज़ेदार नाटक था ना ये चैप्टर में। तो बच्चों आज करेंगे हम इसी वीडियो के क्वेश्चन आंसर्स। चलो करते हैं इस चैप्टर के क्वेश्चन आंसर्स की शुरुआत। पहला सवाल है, at last a sympathetic audience. तो बच्चों क्या हो रहा है इन सवालों में, देखिए आपको एक वाक्य दिया जा रहा है और उस वाक्य के ऊपर ही आपसे सवाल पूछे जा रहे हैं। वाक्य क्या है? At last a sympathetic audience. सवाल है हु सेज दिस, ये बात किसने कही? तो बच्चों हमने क्या जाना था इस चैप्टर में कि ये बात कही थी जेरार्ड ने। दूसरा सवाल, what does he, why does he say it, Gerard ने ऐसी बात क्यों कही? तो देखिए क्या लिखेंगे, he says this because, वो ऐसा कहता है क्योंकि the intruder become sympathetic towards him, क्योंकि जो इंट्रूडर है यानी वो घुसपैठिया है, वो क्या हो जाता है, उसके अंदर सहानुभूति आ जाती है जेरार्ड को लेकर। तीसरा सवाल, इसी सार्कास्टिक और सीरियस? तो क्या जेरार्ड सार्कास्टिक है यानी कि व्यंग्यात्मक तरीके से बोल रहा है या वो गंभीर है? तो हम क्या जानते हैं बच्चों, वो तो सरकास्टिक है यानी कि ताना करते हुए, व्यंग करते हुए वो ये बात बोलता है। दूसरा, why does the intruder choose Gerard as the man whose identity he wants to take on? Intruder क्यों जेरार्ड को चुनता है एक ऐसे व्यक्ति के रूप में जिसकी आइडेंटिटी, पहचान वो लेना चाहता है? बच्चों इसलिए क्योंकि जेरार्ड क्या करता है, एक दिन आता है अगले दिन चला जाता है, वो अपने फ़ोन पे ऑर्डर देता है, ज़्यादा लोग उससे मिलने नहीं आते और ऐसा ही जीवन ये इंट्रूडर चाहता है। अब लिखेंगे कैसे इस उत्तर को, देख लें। देखिए, The intruder chose Gerard as the man whose identity he wants to take. Intruder Gerard को चुनता है उस व्यक्ति के रूप में जिसकी वो पहचान लेना चाहता है, because क्योंकि he is a kind of a mystery man, क्योंकि जेरार्ड एक तरह का रहस्यमय व्यक्ति है। He phones his orders and sometimes goes away. वो क्या करता है जेरार्ड, अपना फ़ोन पे ऑर्डर देता है और कई बार गायब हो जाता है अचानक, and comes back just the same, और अचानक ही आ जाता है। तीसरा, I said it with bullets. तो बच्चों ये वापस से आपके सामने सवाल क्या आया है कि आपके सामने वाक्य है, उसी वाक्य के ऊपर निर्भर सवाल है। तो इस वाक्य की मैंने क्या बोला, मैंने बोला गोलियों से। ये बात किसने कही थी? ये बात कही थी बच्चों जेरार्ड ने। दूसरा सवाल, व्हाट डज इट मीन, इस वाक्य का मतलब क्या है? तो देखिए क्या लिखेंगे, it means that he is not an ordinary person. इसका मतलब है कि ये कोई सामान्य व्यक्ति नहीं है, ही इज़ वेरी डेंजरस, वो काफ़ी ज़्यादा खतरनाक है। C, is it the truth, what is the speaker's reason for saying that? क्या इस बात में सच था और वो जो स्पीकर था उसका मतलब क्या था या उसका कारण क्या था ये बोलने का? तो हम क्या लिखेंगे, नो, नहीं। He wants that intruder should change his idea of killing it. ये बोला जाता है जेरार्ड के द्वारा क्योंकि वो चाहता है कि घुसपैठिया अपना दिमाग बदल दे उसको मारने के बारे में।
चौथा सवाल, what is Gerard's profession? Gerard का प्रोफेशन क्या है, पेशा क्या है? Quote the parts of the play that support your answer. और इस नाटक के उन हिस्सों के बारे में आपको बताना है जिसमें क्या हो रहा है, जो सहायता कर रहे हैं आपके इस उत्तर देने में। तो कैसे लिखेंगे हम, देखिए, Gerard is a dramatist. Gerard क्या है, एक ड्रामेटिस्ट है। ही सेज, वो बोलता है, sorry I can't let you have the props in time for rehearsal. और कैसे पता चला हमें? क्योंकि वो कहता है कि मुझे माफ़ करना, मैं तुम्हें ये नाटक का सामान नहीं दे सकता पूर्वाभ्यास के लिए। पांचवा सवाल, you will soon stop being smart. अब बच्चों फिर से वही एक वाक्य दिया गया है, उस वाक्य के ऊपर ही सवाल है। तो वाक्य है कि तुम बहुत जल्द ही ये होशियारी दिखाना छोड़ दोगे। Who says this? ये बात कौन बोलता है बच्चों? ये बात बोलता है इंट्रूडर। दूसरा सवाल, why does the speaker say it? तो ये जो स्पीकर है यानी कि इंट्रूडर है, ये बात क्यों कहता है? He says it because Gerard does not seem afraid of his gun even. वो इसलिए बोलता है इंट्रूडर ये बात क्योंकि ऐसा लगता है कि जेरार्ड को बंदूक से भी डर नहीं लगता। तीसरा सवाल, what according to the speaker will stop Gerard from being smart? आपके अनुसार या फिर इस स्पीकर के अनुसार, असल में क्या है बच्चों, स्पीकर के अनुसार, तो इस स्पीकर के अनुसार क्या चीज़ रोक सकती है जेरार्ड को होशियारी दिखाने से? तो क्या लिखेंगे हम? According to the speaker, speaker के अनुसार the bullet will stop Gerard from being smart, कि बंदूक की गोली रोक देगी जेरार्ड को होशियारी दिखाने से। छठा, they can't hang me twice, वो लोग मुझे दो बार फांसी नहीं दे सकते। Who says this? ये बात किसने कही थी बच्चों? ये बात भी कही थी इंट्रूडर ने। Why does the speaker say it? ये बात स्पीकर ने क्यों बोली थी बच्चों, इंट्रूडर ने क्यों बोली थी? इसलिए बोली थी कि भाई पहले से वो एक खून कर चुका है और एक बार उसको उस खून के लिए क्या होने वाला था, उसको फांसी होने वाली थी। अब हम देखिए कैसे लिखेंगे। The speaker says it because he wants to murder Gerard. Speaker ये बात बोलता है क्योंकि वो खून करना चाहता है जेरार्ड का। And he has already murdered someone, और उसने पहले से किसी का खून कर दिया है। So the police can not hang him twice, इसी कारण से पुलिस इसे दो बार फांसी नहीं दे सकती। सातवां सवाल, a mystery I propose to explain, why is the mystery the speaker proposes to explain? तो बच्चों जो स्पीकर था, ठीक है, यानी कि जेरार्ड ने ये जो बात कही थी कि एक ऐसा रहस्य है जिसका मैं तुम्हें प्रस्ताव दे रहा हूँ कि मैं तुम्हें समझा देता हूँ, ये कौन सी मिस्ट्री की बात कर रहा है जेरार्ड? तो देखिए कैसे लिखेंगे हम।
The speaker wants that the intruder should explain what mystery is associated with him. तो वो जो स्पीकर है यानी कि जेरार्ड है, वो ये चाहता है कि जो इंट्रूडर है वो व्याख्या करे कि कौन सी, कौन सा रहस्य उसके साथ जुड़ा है। The mystery is about Gerard's placing his orders on telephone. और ये रहस्य क्या है? जेरार्ड का फ़ोन पे ऑर्डर देना। And he goes out suddenly and returns in the same way. और किस प्रकार से जेरार्ड अचानक चला जाता है और अचानक आ जाता है। आठवां, this is your big surprise. ये तुम्हारे लिए एक बहुत बड़ा आश्चर्य की बात है। Where has this been said in the play? इस नाटक में ये बात कहाँ बोली गई है, आपको ये बताना है बच्चों। ये वाक्य किसने बोला था? ये बोला था जेरार्ड ने। अब देखते हैं क्या लिखेंगे हम। जेरार्ड स्पीक्स दिस लाइन, ये लाइन बोली थी जेरार्ड ने। ही टेल्स द इंट्रूडर, वो इंट्रूडर को बताता है that if he is not hanged for his murder, अगर उसको उसके खून के लिए फांसी नहीं दी गई, he will certainly be hanged, तो उसको निश्चित रूप से फांसी दे दी जाएगी, बीइंग विंसेंट चार्ल्स जेरार्ड, अगर उसने पहचान ले ली विंसेंट चार्ल्स जेरार्ड की तो। At this time he utters this word, और इसी समय पर जेरार्ड ने ये बात बोले थे। This is your big surprise. अब इसका दूसरा सवाल क्या है? What is the surprise? वो आश्चर्य क्या है? The big surprise is that Gerard will not be killed by him. वो सरप्राइज की बात यह है कि जेरार्ड की हत्या उसके द्वारा नहीं होगी। He is right in saying this. और जेरार्ड क्या है, बिल्कुल सही था ये बात बोलने में। तो बच्चों, मज़ेदार लगा ना आपको ये नाटक? मैं उम्मीद कर रही हूँ आपको नाटक भी पसंद आया होगा और आपने आसानी से इन सवालों के उत्तर दे दिए होंगे। तो बच्चों, इसी चैप्टर यानी कि If I Were You के साथ हो गया है आपकी बुक Beehive का कोर्स समाप्त।